इससे कोई भी फर्क नहीं पड़ता है कि आपके सपने कितना जादा बड़ा है। करने के बारे में सोचते हैं। उस फील्ड में लोगों की भीर देखकर वो सोचते हैं कि मेरे आवाज इस भीर में तो कोई भी नहीं सुनेगा। लेकिन आपको ये सब भूल कर भी नहीं देखना है। मार्केट में बेस चीज का वैलू हर वक्त रहता है। और इसलिए आपको हर रोज खुद को बिटर बनाती जाना होगा। आपको अपने स्किल्ज को डेवलप करते जाना होगा। आप अब जहां पर हो और आप जहां पर जाना चाहते हो उसके बीच में एक लंबा गैप है और इस गैप में ही आपके स्किल्ज को डेवलप करते जाना होगा। और जब आप अपने स्किल्ज को हासिल करोगे जो कि आपके लग्स को प्राफ्ट करने के लिए चाहिए, तभी आपके जीवन में कुछ मैजिकल होने लगेगा। आप जिस फिल्ड में अपने आपको बेस्ट बनाना चाहते हो, आपको उसमें बाकियों से अलग करना होगा। आपको हर वक्त अपने आप से ये सबाल बस पूछते ही जाना होगा, कि आप क्या बाकी में बिष्ट हो, क्या आप जो कुछ भी कर रहे हो, वो अपना पूरी ताकत से कर रहे हो, खुद को बिठर बनाने के लिए, और ये ही वो चीज है, जो एक अच्छा और एक महान इंसान म फाक बनाता है, जब लोग अपने मन में ये बदलाव लाते हैं, और वो जो है, उससे अलग कुछ बढ़ने में फोकस करते हैं, और खुद के हर एक नाकामियाभी को ढूंट लेते हैं, और अपने अंदर वो सारे चेंजिस करने के बारे में सूचते हैं, जो उनको आगे करने की कोसिस करने लगेंगे, क्योंकि आपको जीवन में जो चाहिए, उस पर आपको काम करना होगा, और तभी आपके सपने सच होने लगेंगे, आप अगर सफलता के बारे में सोच रहे हैं, नाम और पैसों के बारे में सोच रहे हैं, तो फिर आप सफल नहीं बनोगे, क् क्योंकि आपके time, energy और attention गलत चीजों के तरब जा रही है, आप असल में सफल होने के बाद क्या मिलेगा वो सोच रही हो, सफल बनने के लिए आपको क्या करना होगा वो नहीं सोच रही हो, आप अगर अपने उपर काम करने लगेंगे, उससे कोई फर्क नहीं भरता है, कि आप उसे बास्थप का रूप दे सकते हो, क्योंकि हमेशा जो बिष्ट होता है, उसके लिए अलग स्पेस जरूर होते हैं।